अस्सलाम वालेकुम। अब जो हम mblock के अंदर करेंगे, हम वो एक Jumping गेम बनाएंगे। उसके अंदर हमारे करेक्टर होगा, उसके सामने से कुछ ऑब्जेक्ट्स आएंगे और उसने उन ऑब्जेक्ट से बचना है और वो जंप करेगा। जैसे ऑब्जेक्ट आएगा वो जंप करेगा और ऑब्जेक्ट गुजर जाएगा तो वो दोबारा लैंड करेगा। और उसी तरह हर जो ऑब्जेक्ट आ रहा है उस पर जंप करने पे, उसको टच ना करने पे उसको स्कोर मिलता जाएगा। तो इसको हम mblock के अंदर किस तरह बनाएंगे गेम को, तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला जो स्टेप है हमारे इस गेम के अंदर वो ये कि हमने अपने करेक्टर को सिंपली जंप कराना है। जब भी हम अप एरो की जो है प्रेस करें तो वो जंप करके वापस लैंड करे। तो चलिए देखते हैं इसको mblock के अंदर हम किस तरह से करेंगे। सबसे पहले मैं अपना करेक्टर चूज़ कर लेता हूँ। उसके अंदर मैं यहाँ पे एक डक जो है वो सिलेक्ट कर लेता हूँ, या कोई चिकन का ये चिक जो है ये चूज़ कर लिया। ओके प्रेस कर दिया। साइज़ का काफ़ी बड़ा है तो पहले मैं अपना बैकग्राउंड ले लेता हूँ। बैकग्राउंड पे क्लिक किया और यहाँ पे मैं कोई बैकग्राउंड जो मुझे रीज़नेबल लग रहा है, मैं ये वाला बैकग्राउंड ले लेता हूँ एंड ओके। अब इसका जो है वो साइज़ मैं थोड़ा छोटा करता हूँ, काफ़ी बड़ा साइज़ है यहाँ से, तो ये साइज़ जो है मुझे ठीक लग रहा है। अब हमने अपने करेक्टर को जंप कराना है जब भी हम एरो की या स्पेस प्रेस करें। यहाँ पे हम स्पेस कर लेते हैं। तो इवेंट्स में जाऊँगा मैं और यहाँ पे when space की is pressed तो मेरा करेक्टर ऊपर थोड़ा सा मूव करे, वाई एक्सिस इंक्रीज हो और बाद में वापस डिक्रीज होके ओरिजिनल पोजीशन पे आ जाए। तो उसके लिए मैं कंट्रोल में जाऊंगा, ये रिपीट का ब्लॉक कि मैं इसके अंदर जो भी प्लेस करूँगा टेन टाइम्स जो है वो रिपीट होगा। और उसके बाद मैं मोशन में जाऊंगा, चेंज वाई बाय टेन के पहले जो है ये टेन टाइम्स जो है वो ऊपर को मूव करे, यानी हर मर्तबा जो है दस मर्तबा ये लूप चलेगा और हर मर्तबा वाई में टेन की वैल्यू की एडिशन होती रहेगी। इसके बाद जो है मैं इसको डुप्लीकेट करता हूँ और दोबारा अब मैंने जितनी वैल्यू उसमें ऐड कराई उतनी मैंने सब्ट्रैक्ट भी करानी है। मैं माइनस टेन करूँगा। अब मैं इसको स्पेस प्रेस करता हूँ तो ये देखिए ये मेरा करेक्टर इस तरह कर रहा है जिस तरह जंप कर रहा है।
अगर मैं ये निकाल देता हूँ ब्लॉक जो है, अब मैं स्पेस प्रेस करूँगा तो ये देखें ये मेरा करेक्टर ऊपर चला गया है मगर नीचे नहीं आया। ऊपर क्यों गया है कि हर मर्तबा जो है y की वैल्यू में टेन का एडिशन होता रहा है। दस मरतबा ऐड हुआ, यानी एक तरह से आप समझ लें दस मरतबा लूप चले, दस मरतबा जो है टेन की वैल्यू ऐड हुई है y में, यानी यूँ समझ लें कि आप हंड्रेड वैल्यू ऐड हुई है। अब उतनी वैल्यू जो है वो मैंने सब्ट्रैक्ट भी करानी ताकि मेरा करेक्टर जो है वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे आ जाए। इसको मैं इधर प्लेस करता हूँ दोबारा और अब मैं स्पेस प्रेस करता हूँ। ये देखें ये मेरा कोड सही रन कर रहा है।